आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आए। क्वेश्चन क्या बोला है, X Y Z belongs to positive real number, find the minimum value of, यहाँ ब्रैकेट में दिया है x plus y plus z, फिर यहाँ ब्रैकेट के अंदर दिया one upon x plus one upon y plus one upon z equal to what. तो हमें यहाँ पर इसकी जो है मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है कि इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। तो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, x plus y plus z और ब्रैकेट में क्या है one upon x plus y, one upon y plus one upon z equal to, इसकी हमें यहाँ पर मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो हमारा ये जो क्वेश्चन है जो ये सॉल्व होगा, ये एक थ्योरम है चौची क्रॉस इनइक्वालिटी, उसी से ये क्वेश्चन जो है सॉल्व होगा, उसी से हमको उस थ्योरम की हेल्प से ही हमें इसकी मिनिमम वैल्यू मिलेगी। तो by Cauchy Schwarz inequality, Cauchy Schwarz inequality theorem क्या कहता है कि ए वन ए टू और डैश डैश ए एन और बी वन बी टू और डैश डैश बी एन, ये क्या है, belongs to positive real numbers, ठीक है। अगर इस तरीके से नंबर है तो यहाँ पर क्या होता है, चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी क्या कहता है, यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख दूँ, वो होता है ए वन का whole square plus A two का whole square plus A three का whole square plus dash dash A N का होल स्क्वायर, फिर यहाँ ब्रैकेट में रहता है बी वन का whole square plus B two का whole square plus B three का होल स्क्वायर डैश डैश, यहाँ पे रहता है बी एन का होल स्क्वायर ग्रेटर देन और equal to A one plus A one B one plus A two B two plus A three B three, फिर प्लस मैं थोड़ा सा और पेज को इधर कर दूँ, ठीक है, ए थ्री बी थ्री, ये देखिए बी ए थ्री लिखा है, ये यहाँ पे इसको मैं इरेज करके और सही से लिख दूँ इसको, ये क्या है यहाँ पर हमारा A three B three plus dash dash A N B N whole bracket लगा के यहाँ स्क्वायर लगाइए। तो ये चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी का थ्योरम है। इसी थ्योरम से, कौन सा थ्योरम आपका ये जो है यहाँ पर, इसी से आपका इसका मिनिमम वैल्यू निकलेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए हमारा जो मेन क्वेश्चन है, मेन क्वेश्चन में हमारा जो एल एच एस है वो क्या है, आप एल एच एस देख सकते हैं, ये है, ये एल एच एस है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी का जो L H S, L H S क्या है, ये वाला टर्म, इतना टर्म ग्रेटर देन और इक्वल टू के पहले वाला। तो आपका जो मेन क्वेश्चन में ये वाला जो टर्म है ना एल एच एस, वो बिल्कुल इसमें सेट होना चाहिए, चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी में जो एल एच एस वाला साइड है उसमें सेट होना चाहिए। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चौची स्क्वायर इनइक्वालिटी में एक ये ब्रैकेट है और दूसरा ये ब्रैकेट है और बीच में इंटू का साइन है। आप देख सकते हैं क्वेश्चन में भी आपका ऑलरेडी दो ब्रैकेट किए है, दूसरा ये है, दो दो ब्रैकेट दिख रहा है, बीच में इंटू का साइन है, ठीक है। तो फिफ्टी परसेंट तो सेट है ये। अच्छा, अब बाकी क्या पहले ब्रैकेट के अंदर देखिए, ब्रैकेट के अंदर क्या है, ए वन का ब्रैकेट के अंदर आपका ये सब टर्म है, ए वन का होल स्क्वायर, ए टू का whole square plus A three का whole square dash dash A N का होल स्क्वायर। आप देख सकते हैं कि पहले वाले ब्रैकेट में जो भी आपका A one A two A three है सब पर स्क्वायर लगा है, लेकिन इस वाले ब्रैकेट में आपका स्क्वायर लगा है नहीं, एक्स और वाई और जेड है, ठीक है। अच्छा, दूसरे वाले ब्रैकेट में देखिए चौथी स्क्वायर इनइक्वालिटी में यहाँ पर B one B two B three जो है सब में प्लस का साइन है और सब पे स्क्वायर लगा है, लेकिन यहाँ पर दूसरे वाले ब्रैकेट में कहीं स्क्वायर लगा है नहीं लगा है, ठीक है। तो हमको इसको इस तरीके से सेट करना होगा कि इन दोनों ब्रैकेट में कौन सा जो मेन क्वेश्चन है उसमें दोनों ब्रैकेट में हर टर्म जो है स्क्वायर में होना चाहिए। तो अब हम कैसे करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर देखिए ये एक्स वाई और जेड, इसको हम दूसरे तरीके से कैसे ले सकते हैं। एक्स को हम रूट एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि दो बार इंटू करेंगे तो क्या आएगा, एक्स आएगा। उसी तरीके से ये जो वाई है इसको हम रूट वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। उसी तरह से जेड जो है इसको हम रूट जेड का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये है वन अपॉन एक्स, तो उसी तरीके से हम वन अपॉन एक्स को वन अपॉन रूट एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर ये क्या है आपका वन अपॉन वाई है, तो वन अपॉन वाई को भी हम वन अपॉन रूट वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। फिर ये क्या है वन अपॉन जेड, तो वन अपॉन जेड को हम वन अपॉन रूट जेड का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो अब देखिए सब पर स्क्वायर लग गया, तो अब हम देखिए सेट करते हैं, ठीक है। तो हमारा ये क्वेश्चन जो है उस पर ध्यान दीजिएगा, हम ये आप ब्रैकेट लगा रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए ये एक्स है, एक्स की जगह क्या लिखेंगे, रूट एक्स का होल स्क्वायर लगा दिया यहाँ पर, प्लस फिर क्या है वाई, वाई की जगह क्या लिखेंगे, रूट वाई का होल स्क्वायर प्लस फिर यहाँ पर क्या है, ये जेड है, तो जेड की जगह क्या लिखेंगे, रूट जेड का होल स्क्वायर, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अब ये इंटू आ रहा है, यहाँ इंटू लगाइए, इंटू लगाने की जरूरत नहीं है, बिना ये ब्रैकेट लगाइए। अब यहाँ देखिए वन अपॉन एक्स है, तो इसको क्या लिखेंगे, वन अपॉन रूट एक्स का होल स्क्वायर प्लस ये क्या है वन अपॉन वाई, इसकी जगह क्या लिखेंगे, वन अपॉन रूट वाई का होल स्क्वायर प्लस ये क्या है वन अपॉन जेड, इसकी जगह क्या लिखेंगे, वन अपॉन रूट जेड का होल स्क्वायर, ठीक है। अभी सिर्फ सेट किया जा रहा है, अभी ये ग्रेटर देन और इक्वल टू का साइन अभी हम नहीं लगाएँगे। अभी हम क्या करेंगे कि ये जो चाची स्क्वायर इनइक्वालिटी का जो एच एस टर्म है उसमें हमको सेट करना है। तो ये सेट हो गया हमारा। अब देखिए इसके आगे हम क्या करेंगे, कंपेयर करके हम यहाँ पर कंपेयर क्या करना है, आप यहाँ देख सकते हैं ये पहला वाला जो ब्रैकेट है आपका, ये वाला ब्रैकेट, इसमें आप देखिए ए वन का स्क्वायर है, यहाँ पर रूट एक्स का स्क्वायर है, तो यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ भी स्क्वायर, सब पूरे तरीके से सेट हो गया, सब पर दोनों ब्रैकेट में स्क्वायर लगा है हर टर्म पर। यहाँ इसमें भी आप देख सकते हैं सब पे स्क्वायर लग गया है। आप कंपेयर करके A one A two A three B one B two B three की वैल्यू निकालिए। तो देखिए यहाँ पर ए वन का होल स्क्वायर है, यहाँ पर रूट एक्स का होल स्क्वायर, तो कंपेयर करेंगे तो ये ए वन जो है किसके बराबर है, रूट एक्स के बराबर, तो ए वन की वैल्यू क्या आई, रूट एक्स। वही तरीके से यहाँ पर ए टू स्क्वायर है, यहाँ रूट वाई का होल स्क्वायर है, तो ए टू की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पर ए टू की वैल्यू हमारे पास आएगी रूट वाई। उसी तरीके से देखिए ए थ्री का होल स्क्वायर, स्क्वायर यहाँ पर भी, यहाँ भी है स्क्वायर, तो यहाँ पे ए थ्री की वैल्यू क्या आएगी, रूट जेड आएगी। ये लिख दिया आपने। अब यहाँ दूसरा ब्रैकेट कौन सा है आपका, ये वाला ब्रैकेट है, इस पर ध्यान दीजिए। ये क्या है, बी वन का स्क्वायर है, यहाँ पे देखिए यहाँ पर भी स्क्वायर है, तो कंपेयर जब करेंगे तो ये बी वन की वैल्यू क्या आएगी, वन अपॉन रूट एक्स आएगी। तो यहाँ पे लिखिए B one is equal to one upon root x. अब यहाँ पे कंपेयर कीजिए, ये स्क्वायर है, यहाँ पर भी स्क्वायर है, तो बी टू की वैल्यू क्या आएगी, वन अपॉन क्या आएगी, बी टू की value one upon root y आएगी। फिर यहाँ पर कंपेयर कीजिए, बी थ्री का होल स्क्वायर है, तो यहाँ बी थ्री की वैल्यू क्या आएगी, वन अपॉन जेड आएगी, वन अपॉन रूट जेड आएगी, क्योंकि यहाँ पर हमारा केवल तीन टर्म टर्म है, एक दो तीन, यहाँ पर भी एक दो तीन, तो हम यहाँ पर ए वन से लेकर A two A three ये तीन टर्म लेंगे और B one B two B three ये तीन टर्म लेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे चार पांच टर्म और होता तो आप ए थ्री के बाद A four plus A five भी लिख सकते थे, ठीक है। तब हमको यहाँ पर A A four A five और दो वैल्यू मिलती, तो हमको ये सारी वैल्यूज यहाँ मिल गई, हमने यहाँ वैल्यू निकाल दिया। अब हम यहाँ पे चौची स्क्वाच इनक्वालिटी लगाएंगे, ठीक है। तो चौची स्क्वाच इनक्वालिटी मैं दोबारा यहाँ पे नीचे लिखती हूँ, ठीक है। चौची स्क्वाच इनक्वालिटी क्या कहता है, ए वन, अब क्योंकि यहाँ पे देखिए तीन टर्म है A one A two A three है, तो मैं A one plus A two, A यहाँ पे देखिए सब पे स्क्वायर है, प्लस ए थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर क्या है, B one square plus B two square plus B three का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर ग्रेटर देन और इक्वल टू क्या है, A one B one plus A two B two plus A three B three का होल स्क्वायर, ठीक है। तो बस हम, अब हमको इसमें क्या वैल्यू रख देना, A one A two A three, तो ए वन क्या रूट एक्स, तो रूट एक्स का whole square plus A two क्या है हमारा, रूट वाई का whole square plus A three क्या है, रूट जेड का होल स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। अब B one square, B one क्या है, वन अपॉन रूट एक्स का whole square plus B two क्या है हमारा, वन अपॉन रूट वाई का whole square plus B three हमारा क्या है, वन अपॉन रूट जेड का होल स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। अब ये ग्रेटर देन और इक्वल टू का साइन लगाइए, अब ये ब्रैकेट लगाइए ए वन बी वन, तो ए वन क्या है रूट एक्स इंटू, क्योंकि इनके बीच में इंटू का साइन है, बी वन क्या है वन अपॉन रूट एक्स। उसी तरीके से ए टू बी टू है, तो ए टू क्या है रूट वाई और बी टू क्या है वन अपॉन रूट वाई है। फिर प्लस ये क्या है A three B three, A three क्या है रूट जेड और बी थ्री क्या है हमारा वन अपॉन रूट जेड। ये इस तरीके से ये देखिए थ्री लिखा का होल स्क्वायर, ठीक है। ये लगा दिया हमने। अब पेज ऊपर करते हैं तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये तो रूट एक्स का होल स्क्वायर, ये तो एक्स ही हो जाएगा, प्लस ये क्या है, ये वाई हो जाएगा, रूट जेड का होल स्क्वायर ये जेड हो जाएगा। ये तो वही नॉर्मल जो आपका मेन क्वेश्चन था वही सेम आएगा। ये क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स हो जाएगा, भाई वन अपॉन रूट एक्स का होल स्क्वायर क्या होगा वन अपॉन एक्स, इसका होल स्क्वायर क्या होगा वन अपॉन वाई प्लस इसका क्या हो जाएगा one upon Z greater than और इक्वल टू। अब देखिए यहाँ पर ये root x root x cancel तो वन हो जाएगा, फिर ये क्या है प्लस ये root y root y cancel तो वन हो जाएगा, प्लस ये root z root z cancel तो वन होगा का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा x plus y plus z और फिर ये क्या one upon x plus one upon y plus one upon z greater than और equal to one plus one, ये थ्री हो जाएगा, तो थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। अब पेज ऊपर करते हैं यहाँ पर हम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए x plus y plus z one upon x plus one upon y plus one upon z greater than और इक्वल टू थ्री का स्क्वायर क्या होगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर आपका ये इक्वालिटी साइन, ये ग्रेटर देन का साइन हट जाएगा। क्यों हट जाएगा मैं बताऊं, इन दोनों में से कौन से दो साइन है ग्रेटर देन और इक्वल टू, यहाँ पर ये ग्रेटर देन वाला साइन हट जाएगा, ये इक्वल टू का साइन लगेगा। दो साइन है ना, देखिए ये ग्रेटर देन और ये इक्वल टू, तो इक्वल टू थ्री का स्क्वायर नाइन। तो मिनिमम वैल्यू क्या आ रही है हमारी यहाँ पर, मिनिमम वैल्यू किसकी, इस पूरे की मिनिमम वैल्यू नाइन आ रही है। अब यहाँ पे देखिए इक्वल टू का साइन क्यों लगा है, इक्वल कब होगा, जब हमारा एक्स इक्वल टू ये एक्स जो है ये वन अपॉन एक्स, ये क्या होगा, ये सब वन के बराबर होगा। वाई जो है वन अपॉन वाई जो है ये वन के बराबर होगा और जेड और वन अपॉन जेड जो है ये वन के बराबर होगा, ठीक है। तो ये जब हमारा सब वन के बराबर होगा तब इसकी वैल्यू क्या आएगी, हमारी नाइन आएगी, ठीक है। तो उम्मीद है।